हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nishit and welcome to crazy GK trick. Thumbnail आपने देख लिया होगा, तारीख पे तारीख मिलती है, नौकरी नहीं मिलती साहब। ये वीडियो सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, अगर कोई इस वीडियो को देख रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करे अपने घर वालों को, पेरेंट्स को, दोस्तों को, रिश्तेदारों को, हर उस इंसान को जो आपसे आज तक ये पूछता रहा कि नौकरी क्यों नहीं मिली। आज वक्त आ गया है उन्हें ये बताने का कि नौकरी क्यों नहीं मिली। एक स्टूडेंट के जीवन में सिर्फ पढ़ाई नहीं होती, और भी बहुत सारे मसले होते हैं जिनसे हमें जूझना होता है। तो आज उन मसलों से रूबरू कराने का वक्त आ गया है। ये जो कैंपेन चल रहा है speak up for SSC railway students and SSC declare result, ये क्यों है, क्या ज़रूरत है इसकी? आपको एक कहानी सुनाता हूँ, और ये कहानी सिर्फ बच्चों के लिए नहीं, पेरेंट्स के लिए भी है। बड़े बुजुर्ग, समझदार लोग, ज्ञानी लोग, भक्त लोग, जो भी इसे देख रहे हैं, सबके लिए। एक बच्चा जब बारहवीं पास करता है ना, तो उसके सामने कंफ्यूजन आता है, ग्रेजुएशन में क्या करूं। जिस दिन वो ग्रेजुएट हो जाता है ना, तो उसके सामने वो कंफ्यूजन अब चुनौती बन के आता है कि अब मैं नौकरी क्या करूं। हर किसी के पास इतना पैसा नहीं होता, धंधा खोल ले, बड़ा सेटअप कर ले। वो देखता है एक जॉब जो कि सिक्योर हो, और इस जॉब को देने का उत्तरदायित्व गवर्नमेंट के पास है। मैं ये नहीं बोल रहा सबको गवर्नमेंट जॉब दो, पर कुछ तो दो। साल में थोड़ा पीछे लेके चलता हूँ, 2017 की बात करते हैं। 2017 CGL, SSC CGL में तीन टायर होते हैं, टायर वन, टायर टू और डिस्क्रिप्टिव। यहाँ पर टायर वन कंडक्ट हुआ, टायर टू में पता चला कि Mains जो टायर टू होता है इसमें चीटिंग हो रही है। सोशल मीडिया में क्वेश्चन और आंसर्स और साथ में बहुत सारी इमेजेस लीक होने लगी। हल्ला उठा, बहुत सारे लोगों ने आवाज़ उठाई। दिल्ली में जाके एसएससी ऑफिस के सामने खुराना जी के आगे धरना प्रदर्शन किया, सीबीआई इन्वेस्टिगेशन हुई और फाइनली क्या हुआ, आज तक कोई वर्डिक्ट नहीं आया। आपको क्या लग रहा है जैसी सीबीआई सुशांत सिंह के केस में करती है वैसी हर केस में करती है? मीडिया कवरेज मिल रहा है उसको, वहां सीबीआई अच्छे से काम कर रही है, यहाँ मीडिया कवरेज नहीं मिला। किसने नहीं? आपने नहीं दिया सर। आपको लगा हमसे क्या, हमारा क्या, हम ही हमारे सबसे बड़े दुश्मन हैं, आपको पता, आगे की देख ही नहीं पाते। चलिए छोड़िए, एसएससी 2017 निकल गया, कोई बात नहीं, पेपर फिर से हुआ, इस बार चीटिंग के केस सामने नहीं आए ऐसा बोल रहे हैं। अच्छा, एसएससी 2017 में चीटिंग पकड़ाई थी तो क्या 16 में नहीं हुई होगी या 15 में नहीं होगी? इसकी कौन कोई गारंटी ले सकता है इसकी कि 15 और 16 में चीटिंग नहीं हुई होगी या उसके पहले चीटिंग नहीं हुई होगी? कोई गारंटी ले सकता है तो सामने आए।
चलिए जाने दीजिए, 2017 का केस रफा दफा करते हैं, एक गलती माफ सबको। 2018 एसएससी 2018 में एग्जाम कंडक्ट करवाता है, नोटिफिकेशन निकालता है 5 मई 2018 को, ध्यान से देखते आना डेट। अप्लाई करने को बोलता है कि पा-, 5 मई से आप अप्लाई कर सकते हैं, 4 मई को निकालता है, 5 मई को आप अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम लेता है 4 जून 2019 को। कौन लड़का बैठा है सर एक साल तक आपके इंतजार में? एक साल इंतजार करवाते हैं आप, एक साल एग्जाम कंडक्ट करने के लिए। बच्चे को नौकरी पाना इतना मुश्किल हो गया है कि पहले वो तैयारी करे, फिर जिस दिन वो एग्जाम का फॉर्म भर दे उसके बाद वो इंतजार करे कि कब मेरा एग्जाम होगा। चलिए ये भी हुआ, Mains हो गया, डिस्क्रिप्टिव भी हो गया। देखिए फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों स्टेज हो गई और आखिरी में हुआ क्या, रिजल्ट का भगवान भरोसे। 17 में बच्चों ने हल्ला मचाया था, 18 में इन्होंने एग्जाम लिया, अच्छे से लिया और आखिरी में जाके फिर रोक दिया, क्योंकि जब नोटिफिकेशन डाला था अप्लाई करने वाले बहुत सारे थे, थोड़े छटे एग्जाम में, थोड़े और छटे, बहुत छट गए। अब ये बच्चे इतने कम बचे हैं कि इनके लिए कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है, पर नौकरी इनको भी नहीं मिली है। और 2017 में भी बहुत सारे लोगों के अभी पोस्टिंग नहीं आई है। फिर आता है साल 2019, एक बहुत अच्छी खबर के साथ 1 मार्च 2019 को RRB, NTPC और ग्रुप डी नोटिफिकेशन लॉन्च करते हैं 90,000 वैकेंसीज का, जिसमें से 35,000 NTPC की थी। नोटिफिकेशन लॉन्च हुआ, नोटिफिकेशन आया, 2.5 करोड़ लोगों ने फॉर्म भरा। 2.5 करोड़ समझते हैं कितना होता है? हर आदमी से, किसी से जनरल और ओबीसी से 500 रुपए, बाकी लोगों से 250 रुपए। कितना पैसा इकट्ठा कर लिया सर आपने? आपको कुछ अंदाजा है? जीरो लगाते तो आपको अच्छे से आता है। और किया क्या इसका? कुछ नहीं, बस इतना ही हुआ है। आज एक साल होने को आ गया है, इनके पास वेंडर डिसाइड नहीं हो रहे हैं, इनकी बिडिंग की डेट आगे पे आगे बढ़ी जा रही है, बढ़ी जा रही है, बढ़ी जा रही है, और कुछ नहीं हो रहा है। जेई, जेईई और नीट के एग्जाम इनको लेने होते हैं, तो ये बाकायदा बच्चों को ग्लव्स देकर, मास्क पहनाकर, इवन कोविड वाले बच्चों को बोलते हैं कि अगर आपको कोविड है तो भी आप आइए एग्जाम दीजिए, आप उनसे एग्जाम ले लेते हैं ताकि वो पढ़ पाएं। और पढ़ के करेंगे क्या सर? पढ़ के करेंगे क्या? आपकी नौकरियां तो सिवाय चुनावी मुद्दों के और कुछ नहीं है। नौकरियां तो आपने दी ही नहीं। 17 से 19 और ये 2020 आ गया, आधा साल निकल गया, आधे से ज़्यादा। क्या हुआ सर? उस बच्चे के बारे में सोचा जो घर से बाहर रहता है, बड़े-बड़े शहरों में रहता है, उसके माँ-बाप ना जाने कैसे अपना पेट काट कर उस बच्चे को पैसा भेजते हैं घर से, वहाँ महंगी-महंगी कोचिंगों में पढ़ता है इस सपने के साथ कि जिस दिन एग्जाम निकलेगा मैं उस एग्जाम को क्लियर करके जॉब लूँगा। तो अब करना क्या है? ये तो बात हो गई समस्या की, करना क्या है? चलिए सॉल्यूशन पे भी बात कर लेते हैं।
2020 में जी रहे हैं साहब, डंडी लाठी लेके आंदोलन के लिए नहीं निकल सकते हैं, कोविड चल रहा है, डंडे हम ही पड़ते हैं। ये भी खास बात है, आप अपने हक के लिए आवाज़ उठाएं, डंडे आपको ही पड़ेंगे, अंदर कर दिया जाएगा आपको, आपके खिलाफ केस कर दिया जाएगा कि आपने नियमों को तोड़ा है और उसके बाद आप गवर्नमेंट जॉब से हाथ धो बैठेंगे। बहुत सारे बच्चे तो इसी डर के मारे बाहर नहीं आते कि कल को अगर हमारे खिलाफ कोई केस हो गया तो जिस चीज़ के लिए हम पढ़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, वही हम, हमें नहीं मिलेगी। तो करना क्या है? ट्विटर, इंस्टाग्राम, Facebook, यूट्यूब, हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जहां पर भी आप अवेलेबल हैं और नहीं हैं तो आइए इन जगहों पर, ये दो हैशटैग ट्रेंड करवाइए। मेरा वीडियो मत ट्रेंड करवाइए, इन दो हैशटैग्स को ट्रेंड करवाइए। मैं नहीं बोलता मेरा नाम लीजिए, इन दो को ट्रेंड करवाएं। और ये सिर्फ बच्चों से गुजारिश नहीं है, उनके पेरेंट्स, दोस्त, भाई, बहन, सबसे सबसे गुजारिश है। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं, हमारी गवर्नमेंट ने प्राइवेटाइजेशन का ठेका उठा के रखा है, हर चीज प्राइवेटाइज करने पर तुली है। अब आप पूछेंगे क्या प्राइवेटाइज कर दिया? रेलवे, रेलवे पूरी थोड़ी प्राइवेटाइज हुई है, तो क्या ये मैं इसे शुरुआत नहीं बोल सकता? आपने रेलवे के तंत्र प्राइवेटाइज करने शुरू कर दिए। साहब एक बात बताइए, अगर रेलवे ही नहीं रहेगा तो गवर्नमेंट जॉब कहाँ से आएंगी? आपने बीएसएनएल को ख़त्म कर दिया। बीएसएनएल को क्यों ख़त्म कर दिया? क्योंकि आपको जियो, जियो को जो उठाना था। जियो पहली कंपनी थी जिसके पास फोर जी स्पेक्ट्रम था। आज 2020 आ गया है, बीएसएनएल के पास आज भी नहीं है। 2016 में, 2016 में जियो के पास फोर जी स्पेक्ट्रम था। सेम काम आप ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के साथ करने लग रहे हैं। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के कर्मचारी आज आवाज़ उठा रहे हैं, पर क्योंकि बहुत कम है मात्रा में तो आवाज़ आप तक पहुंच नहीं पा रही है। बच्चों तो को पता ही नहीं चल पा रहा है क्या हो रहा है। बच्चों आपको भी जागरूक होना पड़ेगा, थोड़ा सा जानना पड़ेगा इन सब के बारे में, क्या चीज़ प्राइवेटाइज हो रही हैं, क्या चीज़ें ख़त्म हो रही हैं। ये आपके लिए है। मैं, मेरा जनरली ये फॉर्म नहीं है कि मैं इस तरह से आके कभी बतौलेबाजी करूं, बातें करूं या गुस्सा करूं आप लोग के सामने। अब आपके ऊपर है, आपकी जिम्मेदारी है, आपको अपना भविष्य देखना है। हम साथ खड़े हैं। 2017 में जब चीटिंग केस हुआ था तब भी हम साथ खड़े थे, दिल्ली में हम प्रदर्शन में साथ थे, आज भी आपके साथ खड़े हैं। जिस दिन बोलेंगे, जहां बोलेंगे, आके कंधे से कंधा मिला के आपके लिए खड़े हो जाएंगे, आपके धरना प्रदर्शन जहां बोलेंगे। पर आपको पहले ये काम करना होगा, इन दो हैशटैग्स को इतना ट्रेंड करवाएं कि इन्हें टॉप पोजीशन मिलनी चाहिए इंडिया में। जाइए हर जगह लिख डालिए, भर डालिए, बता दीजिए कि अगर इस देश की युवा की सटक गई तो क्या होगा। जय हिंद।